Hello guys, so how are you? तो कैसे हैं आप सभी लोग? देखिए, डिस्क्रिप्टिव का पेपर जो है that is very important और वो SBI PO mains और IBPS PO mains में आता है, ठीक है। और जो डिस्क्रिप्टिव का पेपर होता है दोनों में लगभग पैटर्न सेम ही होता है कि आपको एक एसे मिलेगा और एक Letter मिलता है पेपर में करने के लिए। दूसरा, कई लोग पूछते हैं कि ऑफलाइन होता है या ऑनलाइन। ऑनलाइन पेपर होता है ये डिस्क्रिप्टिव का और आपको कीबोर्ड पे जाके वहाँ पे टाइप करना होता है, ठीक है। अब देखिए, मैं आपको पूरा पेपर के बारे में बताऊंगा, सोर्स बताऊंगा और कैसे कितना करना है, कितना टाइम देना है, सबको ध्यान से सुनना, ठीक है। आप वीडियो को चाहे 1.5x पे देखो चाहे 2x पे देखो, मुझे उससे मतलब नहीं, लेकिन आप वीडियो को पूरा देखना जिससे आपको हर बिट ऑफ इन्फॉर्मेशन मिल जाए, ठीक है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कर देना और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जाना, ठीक है, और अपने फ्रेंड्स को शेयर कर देना। देखिए, डिस्क्रिप्टिव जो पेपर होता है ना, उसकी तैयारी आपकी तभी स्टार्ट होता है हो जाती है जब आप इंग्लिश की तैयारी में रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन कर रहे होते हो, क्योंकि डिस्क्रिप्टिव की तैयारी आपकी तब मजबूत होती रहती है कि आप जब जितना ज़्यादा पढ़ते रहते हो आपको उतना ज़्यादा कंटेंट दिमाग में मिलता है, आपको लिखने का तरीका पता चलता है किस वे में कोई चीज़ लिखी हुई है। मैंने आपको पिछले बार बताया था कि जब आप रीड करते हो तो आपको यही फायदा होता है कि आप कई बार कोई चीज़ को देख के पहचान जाते हो, नहीं इसमें कुछ गलत है, भले आप बता ना पाओ गलती क्या है लेकिन कुछ गलत है। तो एक लिखने का तरीका, एक समझने का तरीका बढ़ता है रीडिंग करने से, ठीक है। दूसरा, जब आप रीडिंग डिस्क्रिप्टिव की आपको तैयारी आप कर रहे हो तो देखिए डिस्क्रिप्टिव की तैयारी पहली बात तो मेंस में उसका पेपर होता है, तो मेंस के साथ होता है, तो आपको तैयारी लगभग प्री के बाद करनी है, लेकिन हल्का हल्का आप पहले से भी स्टार्ट कर सकते हो। जैसे मान लो कि हफ्ते में एक हैबिट बना लो कि मुझे वीक में एक बार जब मैं एडिटोरियल पढ़ता हूँ तो उस एडिटोरियल की समरी लिखने की कोशिश करूँ। आप पूछो सर समरी क्यों बोल रहे हो, क्योंकि देखिए जो आपका डिस्क्रिप्टिव का पेपर होता है उसमें मेनली दो चीज़ होती है, एसे और Letter. Letter तो कोई भी लिख सकता है, Letter बहुत ही आसान चीज़ होती है। मैं अभी आपको बताऊंगा, आपको पाँच से दस मिनट में Letter खत्म हो जाएगा आपका, क्योंकि एक प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट होता है, आप उस फॉर्मेट को फॉलो करो। बॉडी होती है, बीच में थोड़ा जो भी इशू है उसको डाल दो, वो इशू भी गिवन होता है, तो उसमें कुछ ज़्यादा खुद का लिखना नहीं होता। लेकिन मेन प्रॉब्लम आती है एसे में, जब आपको सोच के सब कुछ लिखना होता है, बॉडी बनाना होता है, कंटेंट लिखना होता है, कंक्लूजन लिखना होता है। तो उसके लिए मैं बोलता हूँ कि जब आप एडिटोरियल पढ़ते हो तो एक हैबिट बना लो कि मुझे हफ्ते में सिर्फ एक बार क्या करना है, संडे को जो भी मैं एडिटोरियल पढ़ रहा हूँ उसका मैं समरी लिखूंगा, और कोशिश करो शायद दो तीन दिन के एडिटोरियल की लिख दो आप, ठीक है। उससे क्या होगा, आपको लिखने की हैबिट हो जाएगी, ठीक है। नाउ अब आते हैं मेन पॉइंट पे कि जब आपका एग्जाम एकदम नियर हो गया और आपको सोर्सेज फॉलो करने हैं तब क्या क्या करना है। अब देखिए, मैं आपको डायरेक्टली काम करता हूँ, अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे ले चलता हूँ, आप वहाँ पे देखना, मैं आपको वेबसाइट भी दिखा दूंगा, सोर्स भी दिखा दूंगा, कुछ Letter के प्रिस्क्राइब फॉर्मेट भी दिखा दूंगा, तो आप उनको उनको फॉलो करो। जो Letter के फॉर्मेट दिखाऊंगा उनको याद कर लो, उनको इवन लिख भी लेना, और जो एसेज दिखाऊंगा कॉमन टॉपिक्स के या फिर कहाँ से पढ़ सकते हो वहाँ से आप उनको प्रैक्टिस कर लेना। अच्छा, इसमें मैं एक बात और ऐड करना चाहूँगा। देखिए, जो पेपर होता है दोनों का, S B I, S B I P O mains और I B P S P O mains का डिस्क्रिप्टिव का, दोनों ही थर्टी मिनट्स का होता है, ठीक है। अब S B I P O mains में फिफ्टी मार्क्स का होता है और I B P S P O mains में वो ट्वेंटी फाइव मार्क्स का होता है, ठीक है।
तो मार्क्स अभी छोड़ो, अभी टाइम की बात करते हैं। तो अगर आपके पास 30 मिनट हैं कहीं ना कहीं, ठीक है, इसको करने के लिए क्या बोलते हैं पेपर को, तो हमेशा मैं क्या बोलूँगा आपको स्ट्रेटजी रिकमेंड करने के लिए कि 10 मिनट के अंदर अपना आप लेटर कर लो, इवन 10 मिनट के पहले भी 7 से 8 मिनट में किया जा सकता है, मैं बताऊंगा अभी कैसे। और दूसरा आपको करना होगा जो लेटर वो एसे है उसके लिए आप हमेशा 20 मिनट के आसपास अपने आप को निकालो, मतलब 15 से 18 मिनट में उसको करने की कोशिश करो। मैं 15 से 18 क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि लास्ट का 5 मिनट बचा के आप किसी तरह ये चेक कर लो कहीं आपने एरर तो नहीं किए हैं, बहुत ज़्यादा स्पेलिंग मिस्टेक वगैरह तो नहीं की हैं, सब कुछ लाइन से लिखा है कि नहीं लिखा है। एक बार आप चेक करने के लिए लास्ट के 5 मिनट जरूर निकाल लेना, ठीक है। सो ये थोड़ा तरीका होगा जिससे चलिए मिलते हैं स्क्रीन पे अब। ओके, देखिए सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। देखिए जो आपका ये सेक्शन होता है ना, दो सेक्शन होते हैं आपको पता है, एक तो लेटर का सेक्शन होता है और दूसरा आपका जो होता है वो होता है एसे का, ठीक है। लेटर में आपके तीन तरह के लेटर आते हैं। एक लेटर आता है कि आप जब किसी एडिटोरियल को लिखते हो, किसी पेपर वाले को, न्यूज़ पेपर वाले को लिखते हो, तो कुछ भी कंसर्न को लेके, इशू को लेके कि मान लो गार्बेज फैला हुआ है, पानी की क्राइसिस है, एक तो उनको लिखते हो, एक आपको वो तैयार करना है। दूसरा जनरली हम बैंक मैनेजर को लिखते हैं, मान लो आपके बैंक से कोई फ्रॉडलेंट ट्रांजेक्शन हो गया, आपको कोई लोन चाहिए, कुछ भी ऐसा इशू हुआ तो बैंक मैनेजर को लिखते हैं। और तीसरा एक आता है इनफॉर्मल लेटर। इनफॉर्मल में क्या होता है कि आप अपने किसी छोटे भाई को बोलते हो कि चल बे पढ़ाई करता रहे, और या फिर मान लो कि <laughs> आप किसी अपने और रिलेटिव को मतलब लिखना रेगुलरली, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये तीन लेटर करने होते हैं। अब मैंने क्या किया था कि मैंने ये जो दो थे फॉर्मल ही, उनको ही मैंने तैयार कर लिया था और मैंने सोच लिया था कि इसमें से ही कोई एक कर लूँगा, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन आपको करना कैसे है। अब देखिए लेटर्स के लिए आपको जो है क्या फॉलो करना है, डिस्क्रिप्टिव लेटर AffairsCloud डालना है गूगल पे, और सबसे पहला ये लिंक खुलेगा लेटर राइटिंग फॉर कॉम्पिटिटिव ये वो, ठीक है। इसमें मैं आपको एक फॉर्मेट दिखाऊंगा, आपको उस फॉर्मेट से लिखना है। फिर मैं ना मैं अपना एक लिखा हुआ फॉर्मेट दिखाऊंगा आपको, ठीक है। बोलना है लेटर नंबर 2, ठीक है। लेटर नंबर 2 में क्या है, देखिए लेटर नंबर 2 में है कि आपको अपने बैंक मैनेजर को लेटर लिखना है कि कोई एक फ्रॉडलेंट ट्रांजेक्शन हुई आपके उससे, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या है कि यहाँ पे आपका अपना वो क्लियर होना चाहिए, ठीक है। क्या क्लियर होना चाहिए, यहाँ पे आप अपना एड्रेस लिखोगे, अपना एड्रेस आप लिख के याद कर लेना। फिर यहाँ पे वो डेट डाल दें जिस दिन आपका मेंस का एग्जाम होगा, जिससे आपको तैयारी पहले से रहे, ठीक है। तीसरा यहाँ पे एक बैंक मैनेजर SBI और कोई भी एड्रेस लिख के वो सेव कर लेना, ठीक है। मतलब मैं ये बेसिकली ये कहना चाह रहा हूँ कि आपका ये एड्रेस, डेट, एड्रेस, सब्जेक्ट, इतना चीज़ हमेशा ये सेम होना चाहिए, आपको याद होना चाहिए, ठीक है, कि आप किसको किसको लिख रहे हो, ठीक है। तो याद रहेगा तो क्या होगा, एग्जामिनेशन में जल्दी हो जाएगा आपका लेटर, ठीक है। फिर सब्जेक्ट में क्या है, जो भी इशू दिया हुआ है वो लेटर के इसमें हेडिंग में रहता है, वही यहाँ पे डाल दो कि फ्रॉडलेंट ट्रांजेक्शन लिखना है। फिर sir I am account holder in your bank for the last last ten years. अब देखो इससे ना बहुत ही इंपैक्ट पड़ता है जब आप लिखते हो कि फॉर द लास्ट 10 ईयर्स, तो मैनेजर को समझ में आता है हाँ भाई पुराना कस्टमर है, इनका वो देखते हैं, तो लेटर थोड़ा सा आई कैची हो जाता है, ठीक है। उसके बाद जो भी आपका इशू है कि भाई 6 बजे इतने पैसे कट गए थे, वो आप हिंदी से मन में इंग्लिश में ट्रांसलेट करके भी लिख सकते हो, कोई इसमें इशू नहीं आएगा।
ठीक है। फिर तीसरा आपको क्या करना है कि लास्ट में ये लिखना है फिर हमेशा कि जब भी आप बैंक का कुछ भी भेज रहे हो तो हमेशा अपना ये आप डाल दो कि with this letter I am also attach my account number, concern transaction details और अकाउंट बैलेंस स्टेटस, ठीक है। उसके बाद लास्ट में हमेशा लेटर को एक पॉजिटिव नोट पे एंड करना चाहिए, your promptness in this regard will be highly appreciated, your sincerely ये, ठीक है। एक तो ये लेटर हो गया। अच्छा मैं आपको एक लेटर और दिखाता हूँ जो मैंने खुद लिख रखा था, highlight the water crisis in your area, ठीक है। आपने हेडिंग डाल दी है ये, देखो ये मेरा एड्रेस था, मैंने ये एड्रेस लिख के ही एकदम सेव कर रखा था, सेक्टर 74 नोएडा यूपी, ये मेरा पिन कोड। एक लेटर छोड़ के मैंने डेट डाल दी 29 जनवरी। अब देखो डेट मैंने कौन सी डाल रखी है, आप ध्यान से देखो, तो जो मेरी SBI PO mains की डेट थी 29 जनवरी, ठीक है। फिर मैंने डायरेक्टर यहाँ पे लिख रखा है, सब्जेक्ट लिख दिया रिस्पेक्टेड सर। अब जब भी आप किसी न्यूज़पेपर वाले पेपर ये लेटर लिख रहे होते हो तो हमेशा एक हैबिट डाल लो कि मैं आपके न्यूज़पेपर का रेगुलर रीडर हूँ, भले आप हो नहीं हो वो बात की बात है, ये लिख दो। दूसरा आप ये लिख दो कि I want to raise this awareness among the concerned authorities through the esteemed column of your newspaper. इससे क्या होता है कि बहुत इफेक्ट पड़ता है, उनको लगता है कि हाँ भाई तारीफ कर रहा है और दूसरी बात हमारा पुराना रीडर है तो इनके कंसर्न को देखते हैं, थोड़ा सा ही हाईलाइट करने वाला कैची होता है। फिर बीच में आपको एक बॉडी लिखनी है जिसमें जो भी प्रॉब्लम है वो समझा दो कि हम पानी ले रहे हैं, पानी हमको बहुत महंगा पड़ रहा है, हमने लोकल अथॉरिटीज कंप्लेन भी की, कोई इशू नहीं आया, ये वो, तो मैंने सोचा कि आपके पेपर के थ्रू इसको पब्लिक तक पहुंचाया जाए, ठीक है। तो ये बात आप लिख दो और हमेशा जैसा मैंने एंड में बोला है एक पॉजिटिव नोट पे उसको एंड करो। Looking forward to your courtesy and helping us, thank you for your time, Vijay Mishra, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये दोनों लेटर का फॉर्मेट तैयार करना है और आपको पढ़ना है इससे, ठीक है, जैसा कि मैंने आपको बता रखा है। फिर आता है एसे का, यहाँ पे डाल दो डिस्क्रिप्टिव, ठीक है, एसे AffairsCloud, ठीक है, अपने आप ही आ जाएगा, ठीक है, अपने आप ही आ जाएगा। तो अब देखो इसमें आपको क्या मिल जाएगा, essay writing. अब essay writing में क्या है कि इसको यहाँ पे आप खोल लो, ठीक है, और ये जो जो भी इसमें आता जाए ऐसे उनको सिर्फ आपको लिख के प्रैक्टिस करना है। देखो इसका भी ट्रिक बताता हूँ मैं। मान लो चंद्रयान टू का ये, ये पूरा आप पहले खुद से एक बार पढ़ लो, मन लगा के अच्छे से एक बार पढ़ लो, याद नहीं है ना, सिर्फ जस्ट रीड इट, और इसको बंद करके ना आप जो है खुद से लिखने की प्रैक्टिस करो और देखो कितना आप सही लिख पा रहे हो, कि आपको ये समझ में आ गया आपकी ग्रामर सही हो रही है, आपको पॉइंट्स रिटेन रहते हैं कि नहीं रहते हैं, ठीक है। तो पहला सोर्स तो ये हो गया। और दूसरा सोर्स आपको क्या करना होता है कि यूट्यूब पे आप जाओ और एक ऐसे डालोगे टीयर थ्री डिस्क्रिप्टिव, ठीक है। तो टीयर थ्री डिस्क्रिप्टिव में पिनेकल, पिनेकल डाल देना, ठीक है। तो डिस्क्रिप्टिव राइटिंग पिनेकल डालने पे ये आपको प्लेलिस्ट मिलेगी और उस प्लेलिस्ट में आपको ये सर्च करना है और ये ढेर सारे वीडियोस हैं, इनसे प्रैक्टिस कर लेना। यहाँ पे ये जो मैम है ये डिस्क्रिप्टिव लेटर के जो है पेपर्स को चेक करती हैं। मैम क्या करती हैं, वो चेक करती हैं और चेक करने से आपको बेसिक आइडिया मिल जाता है कि एक लेटर को, एक एसे को लिखते कैसे हैं, ठीक है। जैसे ये बताएंगे आपको कि स्टार्टिंग में कोड कैसे करना है, उसके बाद आपको बॉडी में क्या लिखना है वगैरह वगैरह। तो आपको ये प्लेलिस्ट फॉलो करना है। समझ में आ गया? तो AffairsCloud की वेबसाइट से आपको प्रैक्टिस करनी है, प्लस आपको ये प्लेलिस्ट से अपना एसे का चेक करते रहना है कि आप सही तरीके से लिखते हो, आपका फॉर्मेट सही होता है कि नहीं होता है वगैरह वगैरह, ठीक है। तो I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। आपको कोई और प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट कर देना। दूसरा, जब आपके एग्जाम नियर आ जाएंगे तो फिर मैं आपको और भी टॉपिक वगैरह लेके खुद से मैं बताऊंगा कैसे लिखना होता है, ठीक है। चलो अभी बंद करते हैं, बाय।